How to create whiteboard animation video in android phone एक बहुती आसान तरीका मैं आज आपको बताने वाला हूँ वीडियो को पूरा देखेगा बिना skip के साथ में आप सारे steps को follow करिएगा तो चलिए दोस्तों चलते हैं फटाफट अपनी mobile screen की तरफ जोस्तों जिस एप का यूज हम आइडेनिक के लिए करने वाले हैं उसका लिंक आपको description में मिल जाएगा इसका नाम है काइन मास्टर डारेक्ट प्लेस्टूर से भी इसको डाउनलोड कर सकते हो एप को open करने के बाद कुछ ऐसे इंटरफिस आपके सामने open होगा उपर media के option पर आपको click करके यहां पर एक white background आपको select करना है जैसे मैने करा है इसको कितना देर का करना है वो आपकी video के पर depend करता है आप अपने असाब से अरजस्ट कर सकते हैं लेयर वाले option पर click करके आपको उस image को select करना है जिसका आप यूज करना चाहते हो अपनी वीडियो में इस select करने के बाद एक option मिलेगा आपको उपर की तरफ in animation का आपको इस पर click करना है और थोड़ा नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है वाइब डाउन वाले को select करना है कि speed आपको 3.0 पर ले जानी है बिल्कुल इमेज का size थोड़ा सा बड़ा करना है आप अपनी वीडियो के साब से adjust कर सकते हो अब आपको लेयर वाले option पर फिर से एक पर click करना है और फिर इमेज वाले option पर click करना है अब आपको यहां पर एक image उठानी है hand वाली दूस्तों इसकी link आपको description box में मिल जाएगी आप महां से आपको easily download कर सकते हो कि अपको इस hand वाली image पर click करकर यहां पर एक चाविक option आपको साइड में मिलेगा को इस पर click करना और अब मैं जैसे जैसे करते जा रहूं करके यहां पर प्लस वाले option पर click करके यहां पर एक point लगा देना और इसको slide की तरफ ले जाना है और अब को फिर से यहां पर आगे बढ़ा के एक पॉइंट और लगाना है और बिल्कुल ऐसा ही करते करते आपको इस हाथ को बिल्कुल नीचे तक लाना है तो आप देख सकते हो लास्ट होट मैंने आपर लगा दिया आपको इसको प्ले करके दिखाता हूँ आगे आपने देखा है बिल्कुल सही से हो चुका है आप भी बिल्कुल इसी तरह अपनी वाइट बोर्ड एनिमेशन की वीडियो को बहुती आसानी से क्रियेट कर सकते हो डाउनलोड लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी आप महाँ से इसको इसी ली डाउनलोड कर सकते हो एप को भी और हाथ के एनिमेशन को भी दोस्तों वीडियो परसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राब करके बैल आइकन जरूर प्रेस करना